हेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल में अगर आपली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो सबस्क्राइब जरूर करें और लास्ट तक जरूर देखें सबसे ज्यादा संक्षिप्ट न्यूज की जानकारी के लिए हमारे चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें प्या निगमने शनिवार को हैनी मैंने जूकेशलने इंडडेवल पर और अट सोसाइटी की और से हुम्योपैथी पर आयोजित संगोश्ठी और दीडां हर्ष ने बताया कि वाओं और तनाहवा अवसाद सबसे बड़ी समस्या बन रही है इसका एक प्रमुख कारण विष्टों की नाकाम्याभी है उन्होंने बताया कि एलोपैथ समित दूसरी आन्य पध्धतियों और इलाज के नाम पर केवल नीन की दवा दे दी जाती है ऐसे औ और फायदा के बजाए पीड़ित के मासिक स्वास्थे पर बुरा असर पड़ता है गोश्ठी और मुख्य अतित्री के और पर मौजूद सकारिता मंत्री मुकूर्ट विहारी वर्मा ने कहा कि होम्योपैथी पधति देश के गरीब लोगों के लिए सबसे अधिक उपयोगी है इस मौके पर डा बीपी रस्तोगी डा अनिरूद वर्मा डा एन सिंग डा उपी श्रीवास्तव डा जमील अहमद फारू की वर डा दीपक शर्मा भी मौजूद थे डा हर्ष ने बताया कि वाओं और तनाववर अवसाद सबसे बड़ी समस्या बन रही है इसका एक प्रम समेट दूसरी अन्य पध्धतियों और इलाज के नाम पर केवल नीन की दवा दे दी जाती है ऐसे और फायदा के बजाए पीड़ित के मासिक स्वास्थे पर बुरा असर पड़ता है गोश्थी और मुख्य अतिथी के तोर पर मौजूद सकारिता मंत्री मुकुट विहारी वर्मा ने कहा कि होम्योपैथी पध्धति देश के गरीब लोगों के लिए सबसे अधिक उपयोगी है इस मौके पर डा बीपी रस्तोगी डा अनिरुद्ध वर्मा डा एन सिंग डा उपी श्रीवास्तव डा जमील अहमद फारूकी वर डा दीपक शर्मा भी मौजूद थे अफसाद के होते हैं चार चरण और हर चरण का इलाज अलग डा हर्श निगम ने बताया कि तनाववा अफसाद को चार चरणों और बांटा गया है इसके हर चरण का अलग इलाज किया जाता है इससे मरीज को पानीद से पानीद अफसाद जैसी समस्या से छुट कारा मिल जा वह कुछ भी सोचसमज नहीं पाता तू दूसरा सर्चिंग फेज होता है इस और लोग अभिलाशा और जीता है दुखी रहे कर लोग हमें अतीत को याद करके खोयारता है थ्री तीसरा ग्रिविंग फेज होता है इस चरण और लोग बहुत दुखीर ने लगता है और एक समय बादो आक्रमक बदले की भावना सुसाइड वर अपराथ की प्रवृत्ति रखने लगता है याई फेज बेहत घातलत होता है फूर चोथे चरण को फेथा फ्री कंस्ट्रक्शन पते है इस और मरीज लोग सारे चरणों को पार कर दो बारा सुधार की स्थिती और होता है ल और से करीब 60 प्रतिशत लोगों और इंफर्टिलिटी का कारण पता नहीं चल पाता आई वी एफ तलकनीक से भी केवल 12 से 14 प्रतिशत दमपती को ही काम्या भी मिल पाती है इलाज होम्योपैथी से किया जाए तो करीब 25 प्रतिशत दमपती पूरण रूप से ठीक हो सकते है हर्ष ने बताया कि सांस्या रिदय रोग से पीड़ित मरीज ऐसा को हुम्योपैथी पधती से इलाज नहीं कराना चाहिए मिर्गी के दोरे मा लखवाय और भी एलोपैथी पधती से इलाज करवाना चाहिए इन बीमारियों और मरीज के पास समय कुछ होता है ऐसे और इस प इलाज सरजरी है होमियोपैथ और बिना आप्रेशन ही दवाओं से इलाज संभव है दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो पूरा देखने के लिए हमें कामेंट्स के जरिए बताये कि वीडियो कैसा लगा लाइक शेयर और सबस्क्राइब जरूर करें झाल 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 झाल